Welcome to unique academy दोस्तों। हम देख रहे थे मध्य प्रदेश में संभाग एवं जिले। इसी क्रम में अभी तक हमने मध्य प्रदेश में दस संभाग और बावन जिलों के बारे में जानकारी ली और हमने इसमें इंदौर संभाग के बारे में देखा। आज हम देखेंगे उज्जैन संभाग के बारे में और इसमें स्थित जिलों के बारे में। उज्जैन संभाग में सात जिले शामिल है दोस्तों, जिसमें देवास, रतलाम, मंदसौर, नीमच, शाजापुर, आगर मालवा व उज्जैन है। अब हम देखेंगे उज्जैन जिले के बारे में। सोलह महाजनपदों में शामिल अवंती की राजधानी उज्जैन थी दोस्तों। सम्राट अशोक यहाँ के राज्यपाल थे। जनसंख्या की दृष्टि से सर्वाधिक अनुसूचित जाति या एससी वाला जिला उज्जैन है। सांदीपनी आश्रम में कृष्ण, बलराम व सुदामा ने शिक्षा ग्रहण की थी दोस्तों। उज्जैन को मंदिर और मूर्तियों का नगर कहा जाता है। प्राचीन नाम अवंतिका है दोस्तों इसका। बारह वर्षों के पश्चात उज्जैन में सिंहस्थ कुंभ मेले का आयोजन किया जाता है। यह विक्रमादित्य की राजधानी भी रही है। बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक महाकालेश्वर भी उज्जैन में स्थित है। एशिया का सबसे बड़ा सोयाबीन संयंत्र भी उज्जैन में स्थित है। कायथा, नागदा, जूना एरवास पुरातात्विक स्थल भी उज्जैन में स्थित है दोस्तों। ब्रह्मगुप्त ने शून्य का आविष्कार एवं प्रयोग उज्जैन में ही किया था। कालिदास समारोह कालिदास अकादमी के द्वारा उज्जैन में ही आयोजित किया जाता है। विक्रम यूनिवर्सिटी व महर्षि पाणिनि संस्कृत यूनिवर्सिटी भी उज्जैन में स्थित है दोस्तों। अब हम देखेंगे यहाँ पर स्थित प्रमुख पर्यटन स्थल, जिसमें महाकाल मंदिर, भरतरी की गुफाएँ, सांदीपनी आश्रम, काल भैरव मंदिर, जंतर मंतर, हरसिद्धि मंदिर, मंगलनाथ मंदिर व इस्कॉन टेंपल भी उज्जैन में स्थित है दोस्तों। अब हम देखेंगे देवास जिले के बारे में। देवों के स्थान के कारण इसका नाम देवास पड़ा। आईएसओ प्रमाणन पाने वाला जो पहला थाना है वह भी देवास में स्थित है दोस्तों। नोट छापने का कारखाना उन्नीस सौ उनहत्तर में यहीं पर स्थापित किया गया था। बागली नामक स्थान पर काली सिंध नदी का उद्गम स्थल है। लेदर कॉम्प्लेक्स व आइसर की ट्रैक्टर फैक्ट्री भी देवास जिले में स्थित है। चामुंडा माता का मंदिर व तुलजा भवानी का मंदिर भी देवास जिले में स्थित है। जामगोद रानी में पवन ऊर्जा संयंत्र स्थित है दोस्तों। नेमावर घाट, फतेहगढ़ का किला व खिवनी अभ्यारण्य भी यहीं स्थित है। अब हम देखेंगे रतलाम जिले के बारे में।
रतलाम को सेब व नमकीन की नगरी कहा जाता है दोस्तों। सैलाना अभ्यारण्य में खरमोर पक्षी का संरक्षण किया जाता है। सैलखड़ी उद्योग भी रतलाम में स्थित है दोस्तों। जावरा में शुगर मिल स्थित है। अंगूर उत्पादन में रतलाम जिला प्रथम स्थान पर है। अंगूर अनुसंधान केंद्र भी रतलाम में ही स्थित है। हुसैन टेकरी जो जावरा में स्थित है, एक धार्मिक स्थल है दोस्तों। अब हम देखेंगे मंदसौर जिले के बारे में। तो मंदसौर का जो प्राचीन नाम है दसपुर है। यशोधर्मन का मंदसौर अभिलेख प्रसिद्ध है दोस्तों। पशुपतिनाथ का मंदिर भी मंदसौर में स्थित है। स्लेट पेंसिल बनाने का कारखाना भी मंदसौर में स्थित है। यहाँ पर शिवना नदी बहती है दोस्तों, जिसके किनारे मंदसौर शहर बसा हुआ है। मंदोदरी का जन्म स्थान भी यहीं पर माना जाता है। यहाँ पर गांधी सागर बांध व गांधी सागर अभ्यारण्य दोनों स्थित हैं। यह एक अफीम उत्पादक जिला है दोस्तों। अब हम देखेंगे नीमच जिले के बारे में। तो शासकीय एल्कलाइट फैक्ट्री ये भी नीमच में स्थापित है। सीआरपीएफ का ट्रेनिंग सेंटर भी नीमच में स्थापित है। शहाबुद्दीन ओलिया का जो उर्स लगता है वह भी नीमच में लगता है। झातला ग्राम में पहला ग्राम न्यायालय स्थापित किया गया था। नीमच में प्रसिद्ध कुकड़ेश्वर महादेव का मंदिर स्थित है दोस्तों। अब हम देखेंगे शाजापुर जिले के बारे में। मुगल बादशाह शाहजहाँ ने शाहजहाँपुर शहर को स्थापित किया था। इसे पूर्व में खांडीखेड़ा नाम से भी जाना जाता था। मोमन बड़ोदिया का मेला भी शाजापुर में लगता है। मक्सी में डाबर का प्लांट है दोस्तों। मुल्ला शमसुद्दीन का मकबरा भी शाजापुर में स्थित है। भयाना गांव में बालकृष्ण शर्मा नवीन की जन्मस्थली है दोस्तों। अब हम देखेंगे आगर मालवा जिले के बारे में। शाजापुर से अलग करके अगस्त 2013 में आगर मालवा को मध्य प्रदेश का इक्यावनवा जिला बनाया गया था दोस्तों। इसके अंतर्गत चार तहसीलें बड़ौद, आगर, सुसनेर, नलखेड़ा आती है। जिले में प्रसिद्ध शक्तिपीठ माँ बगलामुखी और बाबा बैजनाथ धाम स्थित है दोस्तों। देश ही नहीं अपितु विश्व का पहला गौ अभ्यारण्य सुसनेर आगर मालवा में स्थापित किया गया है दोस्तों। Thank you for watching this video. मिलते हैं आपसे अगली क्लास में।